Hi friends, online preparation with ARTI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि यस टेट यानी बिहार टेट जो है वो होने वाला है, उसके जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिए गए हैं। और हमने वीडियो डाला था, आपको बताया था कि कितनी वैकेंसी, कितने पद किस सब्जेक्ट के लिए है। चलिए आइए आज हम बात करते हैं एक एक करके। सबसे पहले ले लेते हैं वर्ग एक का यानी कि आ, पेपर एक का, फिर उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे पेपर दो का, ठीक है ना। पूरी इन्फॉर्मेशन हम पेपर एक की ले लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि माध्यमिक जो वर्ग होता है, वर्ग नौ और दस कक्षा के लिए, जैसे हम माध्यमिक विद्यालय या माध्यमिक वर्ग कहते हैं, यहाँ पे पेपर एक के नाम से भी ये जाना जाता है। तो यहाँ पे यदि हम बात करते हैं पोस्ट की, ठीक है, तो यहाँ पे पोस्ट यानी अंग्रेजी को देखा जाए तो यहाँ पे पाँच हज़ार चौवन पद हैं। अगर हम मैथ की बात करते हैं तो पाँच हज़ार चौवन इसमें भी रखे गए हैं। साइंस की बात करते हैं तो यहाँ पे भी पाँच हज़ार चौवन पोस्ट हैं। और सोशल साइंस के षष्ठी की बात करते हैं तो यहाँ पे भी पाँच हज़ार चौवन पोस्ट रखे गए हैं, पद रखे गए हैं। हिंदी की बात करते हैं तो तीन हज़ार है। संस्कृत की बात करते हैं तो एक हज़ार चौवन, उर्दू में जो है एक हज़ार पद रखे गए हैं। तो टोटल पच्चीस हज़ार दो सौ सत्तर जो है पद हैं आपके माध्यमिक विद्यालय के लिए, यानी कि कक्षा नौ से दस में पढ़ाने के लिए। ओके, अब हम चयन प्रक्रिया को भी देखते हैं, एज भी देखते हैं, सब कुछ देखते हैं पेपर एक के लिए। अब देखिए यहाँ पे माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 में न्यूनतम जो उत्तीर्णांक है वो प्राप्त करने वाले सभी अभ्यर्थियों का उच्च प्राप्तांक से न्यून प्राप्तांक के क्रम में घटते क्रम में जो शिक्षा विभाग बिहार पटना से विषयवार व कोटिवार पद का विवरण उपलब्ध कराए जाने के बाद, यानी कि जिन लोग जब एग्जाम हो जाएगा, एग्जाम होने के बाद आपका जो है मार्क्स देखा जाएगा और उसके बाद मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी विषयवार। जैसे साइंस का है तो साइंस वालों की मेरिट लिस्ट बनेगी और मैथ है तो मैथ वालों की बनेगी, अंग्रेजी है तो अंग्रेजी वालों की, सबकी विषय के अकॉर्डिंग अलग अलग मेरिट कोटिवार मेधा सूची यानी कोट कैटेगरी और उसके बाद उसके जो कैटेगरी की यानी कि कोटि के हिसाब से और साथ में मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी और उसके बाद जो है रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। उक्त परीक्षा में समान अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों में से अधिक उम्र वाले, मान लीजिए दो लोग के समान अंक आ गए हैं तो, तो उसमें जिसकी एज सबसे ज़्यादा होगी उसको उसमें मेरिट लिस्ट में शामिल कर लिया जाएगा, ठीक है, उम्र में जो बड़ा होगा। समान प्राप्तांक एवं समान जन्म तिथि होने की स्थिति में अब अंक भी समान है और जो डेट है, डेट ऑफ भी है, डेट ऑफ बर्थ जो है वो भी एक है, तो वहाँ पे स्नातक स्नातकोत्तर परीक्षा में जिसके सबसे अधिक अंक होंगे उसको मेरिट लिस्ट में शामिल कर लिया जाएगा। ये माध्यमिक शिक्षक के लिए जो नौ और दस कक्षा में पढ़ाएंगे उन लोगों के लिए है। और समान अंक एवं समान जन्म तिथि एवं स्नातक स्नातकोत्तर में भी अगर समान अंक प्राप्त हो रहे हैं उन लोगों में तो अंग्रेजी के जो वर्णमाला में अल्फ़ाबेट्स के हिसाब से उसको मेरिट सूची जो बनेगी, मेरिट लिस्ट जो बनेगी, उसमें स्थान दिया जाएगा। ओके, और आवेदन करने की तो आपको पता ही है। परीक्षा का कार्यक्रम देख लेते हैं। देखिए माध्यमिक विद्यालय के लिए वही है, दस बजे से साढ़े बारह बजे तक और ढाई घंटे का आपका पेपर होगा। ओके, क्योंकि अभी हम माध्यमिक की बात कर रहे हैं। संरचना की बात कर लेते हैं, किस तरह का पेपर आएगा। तो देखिए मल्टीपल चॉइस का ही आपका पेपर आएगा, यानी कि बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, चार उसमें विकल्प दिए रहेंगे, एक को आपको चुनना होगा। प्रत्येक प्रश्न जो है वो एक नंबर का होगा और इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, सबसे अच्छी बात ये है। ओके, पेपर एक के लिए भी यहाँ पे देख लेते हैं जो परीक्षा के विषय हैं, जैसे हिंदी, उर्दू, संस्कृत, अंग्रेजी, गणित, तो यहाँ पे विषय कोड दिए हुए हैं। फॉर्म भरते वक्त आपको विषय कोड भी भरना होगा। ओके, तो ये सभी विषय कोड हैं। इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो हिंदी में यदि आपने ग्रेजुएशन में हिंदी लिया है तो आ और b.ed प्लस होना चाहिए, और ग्रेजुएशन आपका उर्दू में होना चाहिए, उसमें भी b.ed होना चाहिए। संस्कृत भी आपकी ग्रेजुएशन जो है वो संस्कृत से होनी चाहिए और b.ed होना चाहिए। b.ed सभी में कंपलसरी है, और जो ग्रेजुएशन स्नातक आपका है उसमें उसी सब्जेक्ट से होना चाहिए, हिंदी, उर्दू, संस्कृत, अंग्रेजी या गणित से। गणित में थोड़ा अलग है क्योंकि साइंस भी आता है, तो स्नातक स्तर पर गणित जो है भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र विषय पठित b.ed, साथ में b.ed सभी में कंपलसरी है बता दूं। और इंजीनियरिंग में स्नातक जिसमें गणित की विशेषज्ञता हो और b.ed होना चाहिए। और विज्ञान में भी सेम वही है, स्नातक स्तर पर प्राणी विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, रसायन शास्त्र विषय पठित एवं साथ में b.ed होना चाहिए। और इंजीनियरिंग में स्नातक जिसमें विज्ञान की विशेषज्ञता हो और b.ed होना चाहिए। एसएसटी में थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा अलग है, एसएसटी में थोड़ा समझना पड़ेगा क्योंकि स्नातक स्तर पर आपके पास आपने यदि आर्ट से बीए किया, बीए किया है यानी आर्ट लिया है, उसमें आपका इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, ये चार सब्जेक्ट होने चाहिए। लेकिन इन चार सब्जेक्ट में, चार सब्जेक्ट में से कोई भी दो सब्जेक्ट में आप पास हो, यानी इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र में से चार में से दो सब्जेक्ट से आपने बीए किया हो, कंपलसरी है। लेकिन इसके साथ में ये भी ज़रूरी है कि इतिहास व भूगोल आवश्यक है, यानी आप तभी एलिजिबल होंगे जब आपका बीए में इतिहास या भूगोल दो में से एक, एक कोई सब्जेक्ट रहा होगा, तभी आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। ओके, समझ में आ गया ना? यानी कि सीधी सी बात है, यदि इतिहास या भूगोल बीए में आपका सब्जेक्ट है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, वरना नहीं है, क्योंकि चार सब्जेक्ट इसने दे दिया है, इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र। लेकिन इनमें से दो विषय उत्तीर्ण हो, यानी दो में पास होने चाहिए, और जिसमें अनिवार्यतः एक विषय यानी इतिहास भूगोल में से एक विषय अवश्य हो और साथ में b.ed. ओके।
यहाँ पे अगर हम पेपर की बात करते हैं, किस तरह का पेपर है पूछा जाएगा, तो देखिए पेपर एक के लिए यहाँ पे 100 अंक जो यहाँ पे हैं वो विषय वस्तु से होंगे, यानी कि आपके मेन पेपर से होंगे, और 50 अंक जो है वो आपके शिक्षण कला एवं अन्य दक्षताओं पर आधारित होंगे। जब आपका सिलेबस देखा जाएगा तो उसमें अन्य दक्षता क्या होगी वो समझ में आ जाएगा, लेकिन 50 नंबर जो है वो रखे गए हैं शिक्षण कला के लिए, और जो और भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, शिक्षण कला का मतलब ही यहाँ पे हो जाता है आपका चाइल्ड डेवलपमेंट से संबंधित, और जो अन्य दक्षताएं जैसे हो सकता है इसमें हिंदी, इंग्लिश, रीडिंग वगैरह के भी क्वेश्चन पूछे जाएं, लेकिन 100 नंबर जो है वो आपके सब्जेक्ट से होंगे, जो सब्जेक्ट आपने लिया है। तो 100 नंबर आपके विषय व सब्जेक्ट से हो गए, 50 नंबर आपके शिक्षण कला एवं अन्य दक्षता से, तो 150 नंबर टोटल हो जाते हैं, यानी 150 का आपका पेपर होगा, पर पेपर जो क्वेश्चन है एक नंबर का होगा। अर्हता में वही है कि वो भारत का नागरिक हो तथा बिहार राज्य के निवासी हो, ये भी यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है कि वो सिर्फ बिहार राज्य के निवासी होना ज़रूरी है, ठीक है ना। और यहाँ पे आप देख लीजिए जो विश्वविद्यालय जहाँ से आपने ग्रेजुएशन किया है, स्नातक किया, वहाँ 50% अंक होना चाहिए स्नातक की डिग्री में, और यहाँ पे b.ed की डिग्री होनी चाहिए साथ में। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के लोगों के लिए, दिव्यांगों के लिए 5% की छूट दी गई, तो 50% जनरल कैटेगरी के लिए, और S T, S C, O B C और दिव्यांग के लिए 45% यहाँ पे हो गया है। संस्कृत एवं उर्दू विषयों में राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त बोर्ड समिति से प्रदत्त यानी शास्त्री संस्कृत के लिए और आलिम जो है उर्दू के लिए डिग्री जो है वो स्नातक के समकक्ष माना जाएगा। यदि ये डिग्री आपके पास है तो आप एलिजिबल होंगे। ओके, और भी बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख लीजिए थोड़ा सा। यहाँ पे एम ए एजुकेशन है वो b.ed के समकक्ष नहीं माना जाएगा, इस चीज़ का थोड़ा सा याद रखिएगा। ओके, तो ये पेपर एक का था। पेपर दो जो है उसका हम नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे ताकि अच्छे से हम आपको समझा सकें और आप समझ सकें। तो कैसा लगा ये वीडियो, कोई सवाल आपके मन में, कोई उलझन है तो आप क्वेरी कर सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं और हमारे व्हाट्सएप नंबर से भी आप जुड़ सकते हैं। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। और फॉर्म कब से भरे जाने हैं वो हम आपको बता ही चुके हैं, हमारा फर्स्ट वीडियो आप देख लीजिएगा कि 9 तारीख से, 9 सितंबर से जो है वो फॉर्म भरने शुरू हो गए हैं। ओके, चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।